आज के वीडियो में हम बात करेंगे कौन से चार तरीके हैं जिसके थ्रू आप अपनी वाइब्रेशन को हमेशा हमेशा ऊपर हाई लेवल पर रखोगे। और आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि क्या होता है वाइब्रेशन, क्या होता है फ्रीक्वेंसी, कहां से आती है एनर्जी, कैसे हमारी ब्रेन परसीव करती है, कहां से इमोशंस आते हैं। ये आज तक का मेरा सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो है और मैं चाहता हूं हर एक व्यूअर इस वीडियो के एंड तक रहे ताकि उनको समझ आए ये चीजें होती क्या है। Welcome friends, welcome to the vibrational channel. अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो वेलकम. मेरा नाम जतिन है। इस चैनल पे हम बात करते हैं law of attraction के बारे में, spirituality के बारे में, साइंस से कनेक्ट करने की कोशिश करता हूं मैं। हर एक चीज के पीछे मैं एविडेंस देता हूं कि कौन सी कौन सी बुक में बताया गया है इसके बारे में, हर एक टेक्निक के बारे में बताता हूं, हर एक चीज को मैं बैक करता हूं spirituality के साथ। तो आज हम बात कर रहे हैं law of attraction. Law of attraction से आप सारी चीजें अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर सकते हो। कुछ भी चाहिए आपको, आप सोचते हो आपकी लाइफ में आता है, पर कभी ये काम करता है, कभी ये काम नहीं करता। अब ऐसा क्यों है, वो कब काम क्यों नहीं करता? इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन यह है कि आपके इमोशंस, आपके इमोशंस ही की है। तो चलो चालू करते हैं हम इमोशन के साथ। ये पार्ट वन है वीडियो का, मेरे साथ रहिए एंड तक, आपको मैं ये सारी की सारी चीजें कनेक्ट करूंगा। तो हाई वाइब्रेशन पे, सॉरी इमोशंस पे जाते हैं। इस चीज को हम बोलते हैं इमोशनल गाइडेंस स्केल। अगर आप Abraham hicks के वर्क से फेमिलराइज्ड हो, Abraham hicks हमेशा बात करती है कि एक इमोशनल गाइडेंस स्केल है। वो स्केल में ऊपर आती है हाई वाइब्रेशन, मतलब हाई इमोशन वाली चीजें, हैप्पीनेस, अप्रिसिएशन, खुश होना, किसी को थैंक यू बोलना, बिल्कुल सेटिस्फाइड होना, ये सारी की सारी फीलिंग आती है यहां पर। ये ग्रीन कलर देख रहे हो, और यहां पर मैंने कलर्स यूज किए हैं, इसका भी कोई रीजन है, मैं बताने वाला हूं थोड़ी देर में। अब यहां पर है नीचे रेड कलर। अब ये रेड कलर में क्या है? रेड कलर में लोअर इमोशंस आते हैं, lower emotions, anger, frustration, jealousy, fear. अब ये सारी की सारी चीजें हर एक पर्सन की लाइफ में आती हैं। पॉजिटिव भी आती हैं, लोअर वाइब्रेशन भी आती है। कई बार कुछ लोग इन इमोशंस को दबाने लग जाते हैं, ये नेगेटिव इमोशंस को दबाने लग जाते हैं। अब ये नेगेटिव इमोशंस एक एनर्जी इन मोशन है। अगर आप एक चलती हुई गाड़ी को रोकने की कोशिश करोगे तो आपका ही नुकसान होने वाला है, उस गाड़ी का कोई नुकसान नहीं होने वाला है। ये वाइब्रेशन का बेसिक काम यह है कि वो अपवर्ड डायरेक्शन में ऊपर जाती रहे, पर अगर आप उसको रोक के स्प्रिंग फॉर्म में स्प्रिंग को पकड़ के रखोगे तो क्या होगा, स्प्रिंग ऑटोमेटिकली ऊपर आएगी। अब उससे शायद आपकी उंगली को चोट भी लग सकती है। वैसे ही अगर आप अपनी लोअर वाइब्रेशन को रोक के रखोगे, उसको सप्रेस करोगे तो प्रॉब्लम आनी है। तो चला, ये रहा फर्स्ट पार्ट। अब चलते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज के बारे में कि वाइब्रेशन क्या होता है, वाइब्रेशन होती क्या चीज है? जैसे कि हम यहां पर मैंने लिखा है कि ये हाई वाइ-, ये लो वाइब्रेशन है और ये High Vibration है। अब वाइब्रेशन होता क्या है, चलते हैं एक बेसिक चीज के ऊपर। ये सन है हमारा, सूरज। अब सूरज से किरणें आती है, सूरज की रेज आती है। अब हर एक रेज को अगर आप ये देखो कि ये एक वेव बनी हुई है। अब एक वेव में होते हैं छोटे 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 photons, light particles. Light particles को हम बोलते हैं फोटॉन्स। अब वो फोटॉन्स ट्रैवल करते हैं। अब ये जिस डायरेक्शन में, जिस वेव में ट्रैवल करते हैं, वो वाइब्रेट होकर जाते हैं। तो वो वाइब्रेशन मतलब वो हिलकर जाना, एक वेव फॉर्म में जाना, इसको हम बोलते हैं वाइब्रेशन। अब फ्रीक्वेंसी क्या होती है? फ्रीक्वेंसी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है ये दोस्तों, सुनिए। फ्रीक्वेंसी एक वेव से लेकर दूसरी वेव के बीच में जो डिफरेंस है उसको हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। एक वेव और दूसरी वेव के पीछे जो हम डिफरेंस होती है उसको हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। अब यहां पर मैंने एक एग्जांपल लिया है, जैसे यहां पर इस वेव में आप देखोगे सिर्फ तीन ही वेव है, जबकि यहां पर चार वेव है, तो हाई फ्रीक्वेंसी हो गई। अब यहां पर छह या सात है, यहां पर बहुत ही तेज वो वाइब्रेट कर रहा है, तो उसका मतलब उसकी वाइब्रेशन हाई है, जिसका मतलब उसकी फ्रीक्वेंसी हाई है। अब क्या हो रहा है, ये जो लाइट है ये ट्रैवल कभी भी स्ट्रेट लाइन में नहीं करती, ट्रैवल करती है हमेशा up and down, up and down. अब ये सिर्फ लाइट, सिर्फ लाइट पे ही नहीं आती, मतलब ये जो लाइट्स हैं इन इधर से ही नहीं आती, सूरज से ही नहीं आती, इनफैक्ट हमारे अंदर भी वो लाइट है। हर एक पर्सन लाइट से बना हुआ है, वी आर लाइट बीइंग्स। अब जैसे यहां पर आते हैं हम, ये सूरज की किरणें पड़ती है एक चीज पे, जैसे ये मार्कर पे पड़ती है। अब जिस हिसाब से, जिस हिसाब से ये सूरज की किरणें इस पे पड़ रही है या लाइट की किरणें इस पे पड़ रही है, लाइट की रेज इस पे पड़ रही है, उस हिसाब से, उस हिसाब से ये अपना कलर दिखा रहा है। मतलब ये वेव आ रही है पूरी तरीके से इस मार्कर के ऊपर। जैसे ये मान लो ये मार्कर है, ये वेव आ रही है, ये मार्कर क्योंकि ये खुद लाइट से बना हुआ है, ये बहुत सारी लाइट्स एब्जॉर्ब कर लेता है, बट कुछ वेवलेंथ वाली लाइट को एब्जॉर्ब नहीं कर पाता, और वो जो वेवलेंथ को एब्जॉर्ब नहीं कर पाता वो कलर हम देखते हैं। इसका मतलब यह है कि ये ब्लैक कलर का जो मार्कर आप देख रहे हो वो असल में ब्लैक है ही नहीं, ये सारे कलर्स हैं एक्सेप्ट ब्लैक कलर। ऐसे ही ये जो रेड कलर है, इस रेड कलर ने सारी की सारी वेवलेंथ पकड़ ली बट रेड को पकड़ नहीं पाया, इसलिए रेड को बाहर फेंक रहा है। अब ये वेवलेंथ इस मार्कर पर पड़ रही है। ऐसे ही आप ये मान लो एक प्रिज्म, वो जो ट्रायंगल होता है, जो क्रिस्टल होता है, जिसके जिसके थ्रू आपको सात रंग दिखते हैं या रेनबोज में आपको वो दिखते होंगे, तो वो रेनबो में सात रंग जो आते हैं, वैसे ही हमारी वो लाइट परसीव करती है इनको, इस मार्कर को। जैसे ही किरणें पड़ी इस पे, जैसे ही रेज पड़ी इस मार्कर पे, मेरी आईज इसको देखती है और सारी की सारी जो एनर्जी है जो बाहर रिफ्लेक्ट हो रही है, जिस एंगल पे पड़ रही है इस मार्कर पे, उस एंगल पे पड़ने के कारण मुझे पता चल रहा है कि ये ब्लैक मार्कर है। अगर ये ग्रीन मार्कर होता तो इस पे ये रेज इस तरीके से पड़ रही है ताकि मुझे लग रहा है, मुझे दिख रहा है ये ग्रीन मार्कर है। तो मतलब ये है कि एक्चुअली में एक्चुअली में ये ग्रीन मार्कर है ही नहीं, ये ब्लैक मार्कर है ही नहीं, ये हमारी आंखें हैं, ये हमारी आंखें हैं जो इसको परसीव करती है, इसको एक्सेप्ट करती है, ब्रेन में डालती है, बोलती है कि मैंने इस कलर, ब्रेन को बोलती है कि मैंने इस मार्कर में ये देखा कि इसने सारी की सारी रेज पकड़ ली बट एक वेवलेंथ नहीं पकड़ पाया, और वो वेवलेंथ है वो ग्रीन कलर। अब मैं जानता हूं ये थोड़ा बहुत टेक्निकल हो रहा है आप लोगों के लिए, बट मेरे हो सकता है आप लोगों के लिए, बट मेरे साथ रहिए, मैं आपको बिल्कुल समझाऊंगा कि ये इमोशन से कैसे कनेक्ट होते हैं। तो हमारी ये लाइट आ रही है और हमारी आंखें इसको परसीव कर रही है, ब्रेन देख पाता है, उसको फिर बता पाता है कि अच्छा ये ग्रीन कलर है, ये ब्लू कलर है, ये ब्लैक कलर है। ऐसे ही करके जैसे ही जो लो वाइब्रेशन वाली चीजें होती है उसको हमारी आंखें देख पाती है, क्योंकि वो आ रही है, वो वापस रिफ्लेक्ट हो पा रही है हमारे पास। बट ये जो हाई वाइब्रेशन वाली चीजें हैं ये हमारी आंखें शायद नहीं देख पाती, इसीलिए ही इसीलिए ही काफी सारे जो, अगर आपने देखा होगा कि कृष्णा है उनके पीछे लाइट थी एक, या का, काफी सारे जो हाई स्पिरिचुअल बीइंग्स हैं वो ऑटोमेटिकली डिसअपियर हो जाते थे। वो डिसअपियर इसलिए होते थे, वो डिसअपियर एक्चुअली नहीं होते थे, वो होते थे, वो उनकी वाइब्रेशन इतनी हाई हो जाती थी कि हमारी आंखें उनको देख ही नहीं पाती थी, हमको सिर्फ रोशनी दिखती थी और वो रोशनी को हम परसीव ही नहीं कर पाते थे कि कहां से आ रही है। हमको सिर्फ ऐसा लगता था कि हम इस सूरज को देख रहे हैं।
इसका मतलब यह है कि जो सूरज है, जो सन है, वो भी एक हाईली इवॉल्व्ड बीइंग है या हाईली इवॉल्व्ड गॉड है। उसको आप गॉड बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो। इसलिए काफी सारे कल्चर्स में सूरज की पूजा की जाती है, क्योंकि उधर से आती है प्योर लाइट, और वो लाइट फिर अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज में बढ़ जाती है, अलग-अलग वेवलेंथ में बढ़ जाती है। बट अगर प्योर सोर्स पे जाओ वो यहां पर आती है। अब मैं बात करूंगा इमोशंस के बारे में। ये रहा second part of the video. अब चलते हैं थर्ड पार्ट। ये हमारे वाइब्रेशन, हमारे इमोशन से कैसे मिलता है। अब क्या हो रहा है, जैसे ही मैंने बताया कि ये इमोशंस, जैसे ये ग्रीन कलर जो है और ये जो रेड कलर है, हमारी सोसाइटी में हमेशा कलर्स को हम इमोशन से कनेक्ट करते हैं। एक, एक इंग्लिश में सॉन्ग है आई एम फीलिंग ब्लू, या, ब्लू, सिर्फ गा, गाने का नाम ब्लू है। या अगर कोई बोलता है कि आई एम ब्लू, इसका मतलब मैं उदास हूं। अगर कोई लाल, लाल इमोजी देखी होगी अपने अपने फोन में, लाल इमोजी मतलब उसको गुस्सा आ रहा है, ये यहां पर। अगर कोई ग्रीन इमोजी होती है, कई बार ऐसा लगता है कि वो पर्सन सिक है। अगर कोई बहुत ही ज्यादा ब्लश आ रहा है, रेड कलर ब्लश आ रहा है उस पर, तो वो बहुत ही ज्यादा खुश है। तो अलग-अलग कलर्स से अलग-अलग इमोशंस को हम कनेक्ट करते हैं। अब ये बात है कि हर एक इमोशन हर एक कल्चर में डिफरेंट मीनिंग डालता है। सॉरी, हर एक कलर जो है हर एक कल्चर में डिफरेंट मीनिंग डालता है। जैसे आपने देखा होगा कि इंडियन कल्चर में लोग लाल साड़ी पहनकर शादी करते हैं, लाल लाल कपड़े पहन के, जबकि क्रिश्चियनिटी में लोग वाइट पहन के शादी करते हैं। फीमेल्स की बात कर रहा हूं, जो ब्राइड होती है वो वाइट पहनती है, जबकि वो वाइट कलर आप हिंदू हिंदुइज्म में नहीं पहन सकते। तो हर एक कल्चर का जो कलर से कनेक्शन है वो अलग है। अब यही जो रीजन है, यही जो रीजन है हर एक कल्चर का जो कलर के साथ जो कनेक्शन है, उसके कारण ही पेंटिंग जो है और स्कल्पचर्स जो थे वो क्रिएट हुए। कल्चर्स में, काफी सारे कल्चर्स में आपने मॉन्यूमेंट्स में देखा होगा वो कलर्स डालते थे। वो कलर्स इसलिए डालते थे कि वो अंदर की जो फीलिंग है वो उनको बाहर निकाल रहे हैं कलर्स के थ्रू। तो इसका मतलब ये है कि ये जो डिफरेंट कलर्स हैं ये सिर्फ और सिर्फ आपके इमोशन बताते हैं। अब आपका काम यह है कि अगर आप चाहते हो आपकी लाइफ में वो इमोशन हाई वाइब्रेशन पे रखो, हाई फ्रीक्वेंसी पे रखो, तो आपको वही सेम चीज करनी है जो ये सूरज करता है और जिस तरीके से आप इन कलर्स को देखते हो, मतलब ये ब्लैक और ग्रीन। इसका मतलब यह है कि जो चीजें जिस तरीके से ये ब्लैक मार्क, जो चीजें उसको चाहिए वो ले लेता है और जो चीजें नहीं चाहिए उसको निकाल देता है। उसी तरीके से उसी तरीके से आपको काम करना है। इमोशनल गाइडेंस स्केल पे देखोगे आप तो क्या हो रहा है, आ, आपकी जो हाई वाइब्रेशन है, मान लो यहां पर आप हैप्पी हो, अगर अगर आप हैप्पी हो और अगर आप खुश रहना चाहते हो तो आप इस वाइब्रेशन को एक्सेप्ट कर लोगे और इसको आप पकड़ लोगे। और अगर यहां पर अगर आप उदास हो, अगर आपको सैड जैसी फीलिंग आई और अगर आप उसको पकड़ना रख पकड़ के रखना चाहते हो तो आप पकड़ के रख सकते हो, बट आपको वही सेम कलर्स कलर्स की तरह काम करना पड़ेगा। आपको उस वाइब्रेशन को निकालना पड़ेगा, उस लोअर वाइब्रेशन को निकालना पड़ेगा। वो निकालते कैसे हैं, यहां पर चलते हैं हम फोर्थ पार्ट पे। अब वो फोर्थ पार्ट ये है कि आपको उन इमोशंस को एक्सप्रेस करना है। जैसे आपको बताया था शुरुआत के वीडियो में कि ये जो स्प्रिंग है ये सप्रेस हो गई है, इसको दब दबा दिया गया है। अब इसको वापस आपको रिलीज करना पड़ेगा, डीकॉइल करना पड़ेगा। अब वो डीकॉइल कैसे करते हैं, हम करते हैं पेंटिंग के थ्रू। जैसे मैंने बताया पेंटिंग करनी चाहिए, करते थे, इस रीजन से करते थे ताकि वो कलर्स को इमोशंस में डालते डालते थे। अब मैं एग्जैक्टली ये नहीं बोल रहा हूं कि आपको पेंटिंग करनी है, मेरा मतलब ये है कि आपको आर्टिस्टिक काम करना है, आपको काम करना है जिसमें आपको प्योर प्लेजर मिलती है, आपको काम करना है जिसमें आपको हैप्पीनेस मिलती है, आपको पैशन आता है, वो काम करना चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये वीडियोस बनाना मुझे अच्छा लगता है, मुझे बुक्स पढ़ना अच्छा लगता है, मुझे टीवी पे अगर कोई हॉकी गेम चल रहा हो या क्रिकेट गेम चल रहा हो मैं वो जरूर देखता हूं। ऐसे करके कुछ कुछ ना कुछ चीजें जो होती हैं आपके, जिसके पीछे आप पैशनेट हो, उनको मत छोड़िए, उसके साथ लगे रहिए, क्योंकि वो जो पैशन है वो आपके ट्रू कलर्स दिखा रहे हैं, आपके कलर्स को एक्सप्रेस कर रहे हैं, आपकी इमोशंस को बाहर निकाल रहे हैं, ताकि आप उनको दबा के मत रखो। तो चार स्टेप ये है कि पहली तो आप अपने पैशन को एक्सप्रेस करो। अपने पैशन को जब तक आप एक्सप्रेस करते रहोगे, जितने टाइम अपना कलर दिखाते रहोगे, उतनी ही चीजें आपके लिए अच्छी लिए काम करेगी। दूसरी चीज, आप उसके बारे में बात कर सकते हो। अगर आप उदास हो या आप एंगर हो, एंग्री हो, और अगर आप चाहते हो आप वो वाइब्रेशन पकड़ के नहीं रखो और आप उसको रिलीज करो, तो एक बहुत अच्छा तरीका है कि आप अपने फैमिली, फ्रेंड्स, अपने सोसाइटी में, अपने आसपास जो दोस्त हैं जिन पे आप रियली ट्रस्ट कर सकते हो, उनके साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर कीजिए। क्योंकि क्या हो रहा है, जैसे ही आप वो प्रॉब्लम शेयर कर रहे हो, आपको एक हल्की सी फीलिंग महसूस होगी, हल्की सी फीलिंग महसूस होगी, आपकी वाइब्रेशन ऑटोमेटिकली हाई जाएगी। आपने ये चीज देखी होगी, काफी सारे जो लोग थेरेपी के लिए जाते हैं साइकोथेरेपिस्ट के पास, साइकोलॉजिस्ट के पास, साइकोलॉजिस्ट के पास बैठते वक्त उनका काम सिंपली यह है कि वो उनकी प्रॉब्लम सुने, उनकी प्रॉब्लम सुने, और उसके बाद जैसे ही वो पर्सन अपनी प्रॉब्लम बताता है, वो पर्सन ऑटोमेटिकली इजी महसूस करता है और उसको अपने आप ही खुद ऑप्शन सोल्यूशन पता चलता है। इसलिए काफी सारे साइकोथेरेपिस्ट और साइकोलॉजिस्ट ये बोलते हैं कि आपको क्या लगता है कि आपको क्या करना चाहिए नेक्स्ट, क्योंकि वो जानते हैं कि उनकी यहां पर यहां पर नहीं रहे वो, अब वो हायर वाइब्रेशन पे आ चुके हैं, हायर फ्रीक्वेंसी पे आ चुके हैं। वो हायर फ्रीक्वेंसी पे वो खुद बता सकते हैं कि उनको कौन सा डिसीजन लेना चाहिए। तो दूसरा स्टेप ये है कि आप उसके बारे में बात करो, टॉक। नेक्स्ट है एक्ट। अगर आपको गुस्सा आ रहा है या आप उदास हो तो उसके बारे में एक्शन लीजिए। अब एक्शन मैं बता रहा हूं बहुत ही जरूरी चीज है कि आपको एक्शन गुस्से में रह करने की लेनी है, गुस्से को ट्रांसफॉर्म करके लेनी है। इसका मतलब अगर आपको गुस्सा आ रहा है कि घर पे किसी ने सफाई नहीं की है तो आप खुद करने लग जाते हो। कई बार आपने देखा होगा ये, आप गुस्से में हो आप फिर घर की सफाई करने लग जाते हो। एक एक जोक याद आता है मेरे को, कोई नेटफ्लिक्स पे देखा था मैंने, किसी पर्सन ने बोला कि जब भी कभी मेरी वाइफ के साथ लड़ाई होती है अपने आप घर साफ होने लग जाता है, क्योंकि हम दोनों गुस्से में होते हैं और हम घर की सफाई करने लग जाते हैं। और इनफैक्ट मेरे साथ भी ये होता है, क्योंकि हम उस हमारे ये टेंडेंसी है, नेचुरल टेंडेंसी है एक इंसान की, वो ऑटोमेटिकली स्प्रिंग को रिलीज करना जानता है, बट हम कई बार उसको सप्रेस कर लेते हैं और मुंह फुला के बैठ जाते हैं। हमारा काम यह है कि हम उसके बारे में या तो पैशन में पैशनेट होएं। अब कई बार हम गुस्से में रहकर हम पैशनेट नहीं हो सकते, आपको ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा उसको, या फिर उसके बारे में बात करें, या फिर एक्शन लें। और लास्ट चीज जिसके बारे में हमेशा बात करता हूं और उसको मैं अलग कलर से लिख रहा हूं क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है letting go practice. Letting go practice में बहुत सारे वीडियोस डाल चुका हूं, आप मेरे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। बट सिंपली आपको अपने इमोशंस को नोटिस करना है, इंटरनली फील करना है कि कहां पर मुझे महसूस हो रही है ये फीलिंग, ये गुस्से वाली फीलिंग है, एंगर की या सैडनेस, कहां पर आ रही है ये फीलिंग। तो ये था चार स्टेप। ये चार स्टेप को आप हमेशा फॉलो करते रहोगे तो देखोगे आप आपकी बॉडी में वो ट्रॉमा रहेगा ही नहीं, वो धीरे धीरे निकलता जाएगा। अगर हम बचपन से ये करते हुए आते ना तो आज के टाइम पे हम बहुत ही ज्यादा अच्छे अच्छे मोड में होते। बट खैर हर एक चीज कोई ना कोई अच्छे रीजन से होती है। तो चलो समराइज करते हैं इस पूरे वीडियो को वापस। मैंने बताया था कि ये पूरी इमोशनल वाइब्रेशन स्केल जो है वो बटी भी है दो पार्ट्स में, लोअर वाइब्रेशन और हायर वाइब्रेशन। हायर वाइब्रेशन में आती है हैप्पी अप्रिसिएशन, जब भी आप खुश होते हो वो है हायर वाइब्रेशन। लोअर वाइब्रेशन में गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन, एंगर, लस्ट, पेन, ऐसी क्या, क्या आ, सारी चीजें यहां पर आती हैं। अब एक चीज और ऐड करना चाहूंगा, यहां पर मैंने कोने में लिखी है, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आया था मेरे पास। किसी ने पूछा था कि जैसे कि आप बोल रहे हो सर कि हमको हमेशा उन चीजों पे काम करना चाहिए जिसमें हमको खुशी मिलती है, तो ऐसे काफी सारे रेपिस्ट्स हैं, काफी सारे मर्डरर्स हैं जिनको खुशी मिलती है ये सब कुछ चीजें करके, उनका क्या? अब एक चीज याद रखिए कि आपकी दो तरीके की फीलिंग्स होती है। एक फीलिंग आपके ब्रेन में चलती है जो आपको बोलती है कि मुझे मुझे अच्छा लग रहा है ये करके, एक चीज है आपकी ब्रेन में फीलिंग चलती है और एक है इमोशनल जो आपके हार्ट से आती है। मैं बात कर रहा हूं हार्ट से। जब भी कोई पर्सन, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों, जब भी कोई पर्सन कोई भी चीज करता है जहां पर अगर जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर अपना फोन निकाल के Instagram चेक करने लग जाता हूं कंटिन्यूसली, जो मैं खुद कल्प्रेट हूं, मैं खुद एडिक्टेड हूं, अगर मैं ये करने लग जाता हूं तो मेरे एडिक्शन में और उस रेपिस्ट और मर्डर के एडिक्शन में कोई फर्क नहीं है, क्योंकि हम दोनों यहां पर हैं। देख रहे हो आप, वो मर्डरर शायद नीचे थोड़ी और लोअर वाइब्रेशन में है, उसको लग रहा है वो फोन निकाल के देखना अच्छा लग रहा है, बट वो कहां से आ रहा है? वो एडिक्शन से आ रहा है, वो आ रहा है फियर से। जब भी कोई पर्सन कोई बहुत ही गलत चीज करता है जहां पर वो मर्डर, रेप या ऐसी कोई चीज करता है, तो आप ये जान सकते हो कि उसके अंदर बहुत ही डीप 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 ट्रॉमा है जिसको वो दबाने की कोशिश कर रहा है। जब भी किसी की लाइफ में कोई ना कोई एडिक्शन होता है, वो उस इमोशन को सप्रेस करने की कोशिश कर रहा है, वो इंस्टेंट रिलीफ के लिए जा रहा है यहां पर, बट वो यहां पर है ही नहीं, वो यहां पर अटका हुआ है। सो, दोस्तों समराइज करता हूं वापस, ये दो पार्ट में बटा हुआ है। आपको हमेशा याद रखना है कि आप कहां से एक्ट कर रहे हो, कौन सी वाइब्रेशन में हो। अगर आपको अपनी हाई वाइब्रेशन रखनी है तो आपको हमेशा एक चीज की बात याद रखनी पड़ेगी कि आपकी वाइब्रेशन जो है वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है। एक फ्रीक्वेंसी से दूसरी फ्रीक्वेंसी कितनी दूर पड़ती है, एक कॉन्शियसनेस से दूसरी कॉन्शियसनेस कितनी दूर पड़ती है। और उसको मैंने और एक्सप्लेन किया, ये बताया था कि सारे कलर्स को भी हम उसी तरीके से परसीव करते हैं। अगर एक कलर के ऊपर लाइट पड़ती है, वो सारे के सारे वेवलेंथ एक्सेप्ट करता है, एक वेवलेंथ वापस छोड़ता है जो हम देख पाते हैं। उसी तरीके से आपको भी वही कलर की तरह काम करना है। जैसे ही आपके पास वो इमोशंस आते हैं, आपको वो हाई इमोशंस को एक्सेप्ट करना है, लोअर इमोशंस को आपको रिलीज करना है। रिलीज कैसे करते हैं, चार स्टेप वापस मैं बताता हूं। आपको पैशन पे काम करते हुए जाना है रोज, हर रोज नहीं तो हर हफ्ते में एक दिन। पेंटिंग, सिंगिंग, कुछ भी चीज आपको पसंद है, उसमें शायद आपको ऐसा लगे कि वो करियर नहीं है वो, वो बट वो आप करियर के लिए नहीं कर रहे, आपकी खुद की ग्रोथ के लिए कर रहे हो, याद रखिए। दूसरी चीज, आप उस अपने दुख के बारे में, अपने ट्रॉमा के बारे में अपने दोस्तों, फैमिली से बात कर सकते हो। अगर आपके पास नहीं है वो रिसोर्स, आप मेरे से बात कर सकते हो, मैं आपके साथ एक पर्सनल सेशन ले सकता हूं और आपको मैं गाइड कर सकता हूं। दूसरी चीज है, आप उसको ले, उसके उस पर एक्शन उठा सकते हो, उसको ट्रांसफॉर्म कर सकते हो और लास्टली आप उसको let go कर सकते हो, उसको एनालाइज कर सकते हो, अपनी बॉडी में फील कर सकते हो और उसको रिलीज कर सकते हो। सो, दोस्तों ये था मेरा वीडियो वाइब्रेशन, इमोशन, फ्रीक्वेंसी के ऊपर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है इस मैटर को लेकर, तो मैंने सोचा कि आज इसको ढंग से ब्रेक डाउन करते हैं और उसको एक्सप्लेन करते हैं। अगर आप न्यू हो मेरे चैनल पे और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपनी फैमिली के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर हो और अगर आपने बेल आइकन पे बटन नहीं दबाया तो ज़रूर दबाइए, क्योंकि मैं बहुत ही इनकंसिस्टेंट हो गया हूं वीडियोस पोस्ट करते वक्त। तो कभी वीडियोस आएंगे एक साथ आएंगे और कभी एक हफ्ते तक नहीं आएंगे। उसको मैं चेंज करना चाहता हूं, मैं एक रिदम में आना चाहता हूं, एक अच्छी फ्रीक्वेंसी में आना चाहता हूं, उसका ही वेट कर रहा हूं मैं और उसको मैं ज़रूर आऊंगा और रेगुलरली वीडियोस लाता रहूंगा। बट अब के लिए आप उस बेल आइकन पर बटन दबाइए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपके पास क्वेश्चंस हैं और अगर आप मेरे साथ पर्सनल सेशन लेना चाहते हैं तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस नीचे लिखी हुई है। और आप मुझे Instagram पे भी रीच आउट कर सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस हैं तो कमेंट बॉक्स में पोस्ट कीजिए, मैं उसको आंसर करने की ज़रूर कोशिश करूंगा। Thank you everyone and I love each and every one of you. Thanks.